Hello everyone, welcome to our YouTube channel mindwave classes. इस वीडियो में 126 नंबर क्वेश्चन से देखेंगे और इसके सभी वीडियो आपको चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। प्लेलिस्ट बना हुआ है और पीडीएफ फाइल आपको Telegram channel पर उपलब्ध करवा दिया जाएगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो आप वहां से Telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। अब यहाँ पर 126 नंबर क्वेश्चन देखिएगा क्या कहता है। यदि किसी संख्या का एक बटे सात संख्या से घटाया जाता है तो प्राप्त परिणाम संख्या से तीस कम हो जाता है, संख्या ज्ञात कीजिए। मान लेते हैं कि वो संख्या अभी संख्या यक्स है, मान लेते हैं। तो कह रहा है कि संख्या का एक बटे सात, किसी संख्या का एक बटे सात संख्या से घटाया जाता है, तो संख्या तो यक्स है और इसमें घटाना है यक्स का एक बटे सात, संख्या का एक बटे सात, तो x into one upon seven. तो प्राप्त परिणाम देखिए क्या होता है, परिणाम होता है संख्या से तीस कम। संख्या तो यक्स है, यक्स में तीस कम कर देंगे, ऐसे इसको सेट कर लेंगे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। अब यक्स यक्स कैंसिल आउट हो जाएगा दोनों तरफ। अब यहाँ माइनस यक्स बटे सात बराबर माइनस तीस है, तो माइनस माइनस भी कैंसिल आउट कर देंगे और सात का गुणा तीस से कर देंगे तो सात एक इक्कीस, यानी एक जीरो लगा देंगे इक्कीस के बल में, तो यहाँ वैल्यू हो जाएगी दो सौ दस। यही इसका उत्तर हो जाएगा। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 127 है, दो संख्याओं का गुणनफल चौबीस तथा उनके वर्गों का योगफल बावन है, तो उन संख्याओं का योगफल क्या होगा। मान लेते हैं कि वो संख्याएं यक्स और वाई है, तो दो संख्याओं का गुणनफल चौबीस है, मतलब यक्स इंटू वाई बराबर दिया है चौबीस, और उनके वर्गों का योगफल बावन है, मतलब इन्हीं x square plus y square बराबर दिया है बावन। ये दो समीकरण यहाँ आपको बना लेना है। अब देखिए कंडीशन है कि गुणनफल आ जाए चौबीस यहाँ पर और वर्गों का योग करें तो बावन, तो यहाँ गेस करेंगे वो संख्याएं होगी छः और चार, छः चौको चौबीस, गुणा करने पर चौबीस हो रहा है और इन्हीं के वर्गों का योग करेंगे तो देखिए छः स्क्वायर प्लस चार स्क्वायर तो बावन आएगा, क्योंकि छः स्क्वायर छत्तीस होता है, चार स्क्वायर सोलह, और सोलह छत्तीस जोड़ेंगे तो बावन के इक्वल आएगा, अर्थात वो संख्याएं आपकी छः और चार होंगी। अब कह रहा है लास्ट में कि उनका योगफल ज्ञात कीजिए, तो योगफल निकालना है संख्याओं को, तो छः और चार जोड़ देंगे तो छः चार दस होता है, इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। इस तरह फाइंड करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 128 है, एक संख्या के पाँच गुने में से दस घटाया जाता है। देखिए एक संख्या के पाँच गुने में से दस घटाया जाए तो वह उस संख्या के चार गुने में आठ जोड़ने पर मिलने वाली संख्या के बराबर होगा, तो वह संख्या क्या है। मान लेते हैं कि वह संख्या यक्स है, मान लेंगे। तो देखिए अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन कह रहा है कि संख्या के पाँच गुने में दस घटाना है, तो यक्स यदि संख्या यक्स है तो यक्स का पाँच गुना पाँच एक्स होगा, माइनस दस कर देंगे बराबर। आप कह रहा है कि जो प्राप्त होगा तो संख्या के चार गुने में आठ जोड़ने पर मिलने वाली संख्या के बराबर, तो संख्या का चार गुना करेंगे तो चार एक्स और आठ जोड़ना है तो प्लस आठ, ये समीकरण बनेगा। अब पाँच एक्स में चार एक्स घटा देंगे, पक्षांतर करेंगे तो एक्स बचेगी वैल्यू, और माइनस दस को उधर ले जाएंगे तो प्लस दस हो जाएगा, तो आठ दस जोड़ेंगे तो अठारह, अभी संख्या अठारह होगी, इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 129 है, जब किसी संख्या के आठ गुने में चार जोड़ा जाता है तो प्राप्त परिणाम तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या होती है, तो वह संख्या क्या है? मान लेते हैं कि वह संख्या यक्स है। अब देखिए अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन संख्या के आठ गुने में, यहाँ पर देखिए लिखा है संख्या के आठ गुने में चार जोड़ा जाए तो यक्स का आठ गुना आठ एक्स हो जाएगा और प्लस चार। अब ये जो परिणाम प्राप्त होगा वो तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या, और तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या सौ होती है, तो मतलब आठ एक्स धन चार बराबर सौ। तो आठ एक्स बराबर जब चार को पक्षांतर करेंगे उधर ले जाएंगे तो माइनस चार हो जाएगा और सौ में चार घटाएंगे तो छियानवे, आठ से कैंसिल आउट करेंगे आठ एक कम आठ, बारह अट्ठे छियानवे होता है, मतलब वो अभी संख्या बारह हो जाएगी। इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, दो संख्याओं का योग बाईस है, एक संख्या का पाँच गुना दूसरी संख्या के छः गुने के बराबर है, तो इन दोनों में से सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करें। अब यहाँ पर मान लेते हैं कि वो संख्याएं दोनों यक्स और वाई है, तो कह रहा है कि एक संख्या का पाँच गुना, यहाँ से पहले बनाएंगे अनुपात में निकालेंगे तो पाँच एक्स होगा, पहली संख्या यदि यक्स है तो यक्स का पाँच गुना पाँच एक्स बराबर, और दूसरी संख्या का छः गुना, ये दोनों बराबर, दूसरी संख्या वाई है तो वाई का छः गुना छः वाई हो जाएगा। अब यक्स और वाई का अनुपात निकालेंगे तो यक्स के बटे में जब वाई को ले आएंगे यहाँ पर तो ये पाँच चला जाएगा देखिए छः के बटे में, मतलब छः बटे पाँच, मतलब यक्स और वाई का अनुपात आ जाएगा, यहाँ पर लिख लेंगे एक्स अनुपात वाई, अनुपात में वैल्यू आ जाएगी छः अनुपात पाँच, यहाँ पर छः अनुपात पाँच प्राप्त हो जाएगा। तो संख्याएं देखिए छः अनुपात पाँच के अनुपात में मिल गई। अब कह रहा है दो संख्याओं का योग बाईस है, यहाँ अनुपात में जोड़ें तो अनुपात में हो रहा है योग छः पाँच ग्यारह, और ग्यारह अनुपात की वैल्यू बाईस के बराबर है, तो एक अनुपात की निकालेंगे तो ग्यारह एक कम ग्यारह, ग्यारह दूनी बाईस, एक अनुपात की वैल्यू दो हो गई। कह रहा है कि इन दोनों में से बड़ी संख्या बताएं, तो अनुपात में देखिए छः है, बड़ा बड़ा मान छः है, तो छः अनुपात की निकालना है तो छः इंटू दो कर देंगे तो छः दूनी बारह वो अभी संख्या हो जाएगी, मतलब बड़ी संख्या बारह हो जाएगी। इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, 131 नंबर क्वेश्चन कहता है कि यदि किसी संख्या का दुगना करके और उसमें 20 जोड़ दें, देखिए किसी संख्या का दुगना करके उसमें 20 जोड़ने पर वही उत्तर मिलता है जो उस संख्या को 8 गुना करके और उसमें 4 घटाने से मिलता है, तो वह संख्या क्या होगी, संख्या ज्ञात कीजिए। संख्या मान लेते हैं कि यक्स है। अब यहाँ पर देखिएगा कंडीशन लगाएंगे, यदि वो संख्या यक्स मानते हैं तो संख्या का दुगना करके उसमें 20 जोड़ना है, तो मतलब हो जाएगा दो एक्स प्लस बीस और यही बराबर हो जाएगा उस संख्या के आठ गुणे में से चार घटाने पर, तो संख्या का आठ गुना आठ एक्स हो जाएगा और माइनस चार, ये आपस में बराबर हो जाएंगे। अब देखिए दो एक्स को उधर ले आएंगे, ले जाएंगे, पक्षांतर करेंगे तो आठ एक्स में दो एक्स घटेगा तो छः एक्स होगा और बराबर, और माइनस चार इधर ले आएंगे तो चौबीस हो जाएगा, बीस और चार चौबीस, तो छः एक कम छः, छः चौको चौबीस, कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यक्स बराबर वैल्यू हो जाएगी चार। इस तरह फाइंड करेंगे तो इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, Question number one hundred thirty two है, एक सौ बत्तीस नंबर क्वेश्चन देखिए। दो संख्याओं का गुणनफल तिरानवे सौ पचहत्तर है और जब सबसे बड़ी संख्या को सबसे छोटी संख्या से विभाजित किया जाता है तो भागफल पंद्रह प्राप्त होता है। इन संख्याओं का योग कितना होगा, योग ज्ञात करना है। तो यहाँ पर देखिएगा, इसको लगाने का तरीका देखिए कैसे लगाया जाएगा इस सवाल को। देखिए प्रश्न जैसे बोलता है उसी तरह इसको सॉल्व करेंगे। दो संख्याओं का गुणनफल तिरानवे सौ पचहत्तर है, अभी इसको छोड़ देते हैं। कह रहा कि सबसे बड़ी संख्या को जब सबसे छोटी संख्या से विभाजित किया जाता है, यदि बड़ी यक्स है और छोटी वाई है तो जब विभाजित करते हैं तो भागफल देखिए पंद्रह प्राप्त होता है, तो बराबर पंद्रह। अब बटे यहाँ कर देंगे एक, तो देखिए यक्स की वैल्यू मतलब पहली संख्या बड़ी संख्या पंद्रह ए हो जाएगी मान लेंगे, और छोटी संख्या केवल ए मान लेंगे, ए हो गई। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन प्रश्न अनुसार कह रहा है कि दोनों संख्याओं का गुणनफल तिरानवे सौ पचहत्तर, देखिए ये प्रश्न में दिया हुआ है, तो मतलब ये संख्याएं आपकी पंद्रह ए और ए है, तो गुणा कर दीजिए पंद्रह ए और इंटू ए, और ये बराबर दिया है तिरानवे सौ पचहत्तर के। अब यहाँ पर कैंसिल आउट करेंगे पंद्रह से, तो पंद्रह एकम पंद्रह, यहाँ देखिए पंद्रह छक्का नब्बे, फिर तीन सैंतीस हुआ तो पंद्रह दूनी तीस, और फिर पचहत्तर हुआ पंद्रह पंद्रह पचहत्तर। यहाँ ए और ए का गुणा होगा तो ए स्क्वायर हो जाएगा बराबर, ये छः सौ पच्चीस होता है पच्चीस का स्क्वायर, तो स्क्वायर स्क्वायर कैंसिल आउट हो जाएगा तो ए की वैल्यू आ जाएगी पच्चीस। अब जब ए की वैल्यू पच्चीस फाइंड हो गई यहाँ पर, तो कह रहा है कि दोनों संख्याओं, इन संख्याओं का योग कितना होगा, तो योग देखिए पंद्रह ए और ए जोड़ना है तो योग निकाल लीजिए यहाँ से, पंद्रह और ए, ए के जोड़ेंगे, पंद्रह ए में एक ए, तो यहाँ सोलह ए हो जाएगा योगफल। ए की वैल्यू पच्चीस आ गई तो सोलह इंटू पच्चीस कर देना है, तो उन दोनों संख्याओं का योगफल आ जाएगा। तो सोलह पंचे अस्सी की शून्य हासिल आठ, सोलह दूनी बत्तीस, आठ चालीस, चार सौ योग आएगा उन संख्याओं का। तो इसका ऑप्शन नंबर ए दिया हुआ है, इस तरह इसको फाइंड करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 133 है, एक संख्या के एक चौथाई का दो तिहाई बत्तीस है तो संख्या ज्ञात कीजिए। यहाँ पर देखिएगा एक संख्या के एक चौथाई का दो तिहाई बत्तीस के बराबर है तो वह संख्या ज्ञात कीजिए। मान लेते हैं कि वो संख्या यक्स है और यहाँ पर लिखेंगे एक्स का एक चौथाई का दो तिहाई, तो ये एक्स का एक बटे चार और का दो बटे तीन, मतलब इंटू करेंगे दो बटे तीन बराबर कर दिया बत्तीस, तो संख्या यहाँ से फाइंड हो जाएगी। देखिए दो एक कम दो, दो दूनी चार, अब यहाँ पर दो तीन छः, छः का गुणा कर देंगे बत्तीस से तो वो एक्स की वैल्यू आ जाएगी। तो बत्तीस गुणे छः करेंगे तो एक सौ बानवे होता है, बत्तीस छक्का एक सौ बानवे, तो अभी संख्या एक सौ बानवे होगी, इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, Question number 134 है, यदि दो संख्याओं का योगफल तेरह है और उनके वर्गों का योगफल संतानवे है तो उनका गुणनफल ज्ञात कीजिए। यहाँ पर देखिएगा, दो संख्याओं का योगफल तेरह है और उनके वर्गों का योगफल संतानवे है, तो मान लेते हैं वो संख्याएं एक्स और वाई है सपोज, तो संख्याओं का योगफल तेरह करना है, मतलब एक्स प्लस वाई बराबर यहाँ तेरह हो जाएगा, ये पहला समीकरण हो गया। और उनके वर्गों का योगफल संतानवे आए, मतलब x square plus y square बराबर वैल्यू संतानवे। तो यहाँ पर आपको ये सोचना है कि दोनों कंडीशन फॉलो हो तो वो संख्याएं गेस करेंगे। तो यहाँ पर यदि सात और छः लेते हैं तो यहाँ पर देखिएगा, सॉरी यहाँ पर सात और छः नहीं लेंगे, यहाँ पर संख्याएं नौ और चार लेंगे, क्योंकि नौ चार ही सेट होगा, क्योंकि नौ चार यदि जोड़ेंगे तो नौ चार तेरह हो रहा है, और यदि इसी में देखें नौ का स्क्वायर धन चार का स्क्वायर करेंगे तो नौ का स्क्वायर इक्यासी और चार का स्क्वायर सोलह, सोलह इक्यासी संतानवे होता है, मतलब नौ और चार सेट होगी, अर्थात वो संख्याएं आपकी नौ और चार हो गई, फिट हो गई। अब उनका गुणनफल ज्ञात करना, तो नौ चार का जब गुणा करेंगे तो नौ चौको छत्तीस होगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी दिया हुआ है। तो आपको इस तरह गेस करना पड़ेगा, ऐसी दो संख्याएं सोचना पड़ेगा कि जोड़ने पर तेरह आए और उनके इस वर्गों का योग संतानवे आ जाए, तो नौ और चार ही सेट होंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, निम्न में से कौन सी भिन्न संख्या को तेरह बटे पाँच में जोड़ने पर परिणाम एक प्राप्त होता है। अब यहाँ पर देखिएगा, वो माना वो भिन्न संख्या यक्स है और यक्स में जोड़ना है तेरह बटे पाँच को, तो यहाँ जोड़ देंगे तेरह बटे पाँच, तो ये एक के बराबर प्राप्त होता है। अब देखिए पक्षांतर करेंगे तेरह बटे पाँच को, तो उधर ले जाएंगे तो माइनस हो जाएगा, एक माइनस तेरह बटे पाँच। अब इसको सॉल्व करेंगे देखिए तो यक्स की वैल्यू आ जाएगी यहाँ पाँच एक कम पाँच, तिरिया गुणा करेंगे बटे एक कर लेंगे, और एक का गुणा तेरह से करेंगे तेरह ही आएगा, तो पाँच माइनस तेरह और बटे में आ जाएगा पाँच एक कम पाँच, सीधा सीधा गुणा कर लेंगे। तो यहाँ पर जब पाँच में तेरह घटाएंगे तो माइनस आठ और बटे पाँच, और ये माइनस आठ बटे पाँच केवल एक ऑप्शन में आएगा। जब इसको कैंसिल आउट करेंगे देखिए, क्योंकि बाकी ऑप्शन में दिख नहीं रहा, तो छः से छः अट्ठे अड़तालीस और छः पंचे तीस, इसको जब सिंप्लीफाई करेंगे, सरलीकरण करेंगे तो ये माइनस आठ बटे पाँच के इक्वल आएगा, मतलब ऑप्शन नंबर इसका ये करेक्ट है। यहाँ पर वैल्यू दिया है देखिए, दूसरी दी हुई है, मतलब यहाँ आपका दिया हुआ था माइनस अड़तालीस बटे तीस, लेकिन जब इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो यहाँ पर छः से छः अट्ठे अड़तालीस, छः पंचे तीस, माइनस आठ बटे पाँच के इक्वल आ जाता है, जो यहाँ सोल्यूशन है। तो इस तरह भी ऑप्शन दे देता है, इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 136 है, शालिनी तनवीर और राशिद एक केक को साझा किया, शालिनी के पास इसका एक बटे छः भाग था और तनवीर के पास इसका एक बटे चार भाग और शेष भाग राशिद के पास था, तो राशिद को केक का कितना अंश मिला। यहाँ पर देखिए शालिनी, तनवीर और राशिद तीन लोग थे तो दो लोगों को देखिए कितना कितना मिला, शालिनी को एक बटे छः मिला और तनवीर को यहाँ दिया है एक बटे चार, शालिनी और तनवीर का दिया है। तो पहले दो भिन्न जोड़ लीजिए, एक बटे छः और प्लस एक बटे चार। अब इनको जोड़ना है तो देखिए तिरिया गुणा करेंगे, चार एक कम चार, छः एक कम छः और नीचे छः चौको चौबीस, तो चार एक कम चार, चार ही रहेगा, प्लस छः एक कम छः करेंगे यहाँ छः बटे चौबीस, और छः चार जोड़ेंगे तो दस, दस बटे चौबीस हुआ, दो से कैंसिल आउट, दो पंचे दस और यहाँ बारह दूनी चौबीस, मतलब पाँच बटे बारह। बारह में से देखिए पाँच भाग दो लोगों को मिल गया, किसको किसको मिल गया, शालिनी को और तनवीर को। तो बारह में से यदि पाँच पार्ट दो लोगों को मिल गया तो बारह में से अभी कितना बचेगा, सात, सात पार्ट बचेगा, तो सात भाग बचेगा, तो सात बटे बारह मिलेगा राशिद को, शेष भाग राशिद को मिला था। तो यहाँ देखिए ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है, राशिद का केक का अंश होगा सात बटे बारह, क्योंकि टोटल बारह होना चाहिए। तो जब सात राशिद को मिलेगा और दो लोगों को पाँच मिल रहा है तो सात और पाँच बारह, क्योंकि कुल बारह नीचे यहाँ दिया हुआ है, तो इस तरह डिवाइड कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 137 है, दो संख्याओं का योग नौ है और उनके व्युत्क्रमों का योग एक बटे दो है, तो इन संख्याओं में से एक संख्या कौन सी है। यहाँ पर देखिए दो संख्याएं मान लेंगे कि दो संख्याएं एक्स और वाई है, तो एक्स और प्लस वाई बराबर नौ, पहला समीकरण तो ये हो गया फर्स्ट। अब देखिए यहाँ पर कह रहा है उनके व्युत्क्रमों का योग, उल्टा करेंगे मतलब एक बटे एक्स और प्लस एक बटे वाई, इनके व्युत्क्रमों का योग दिया है एक बटे दो। अब देखिए इसको सॉल्व करेंगे तो y का एक्स एक से गुणा करेंगे तो y ही आ जाएगा और प्लस एक्स से एक का गुणा करेंगे तो एक्स आएगा, मतलब x प्लस वाई ऊपर आ जाएगा, नीचे इनका आपस में गुणा करेंगे तो x इंटू वाई आ जाएगा और बराबर एक बटे दो। अब इसी को जब सॉल्व करेंगे देखिए वैल्यू को, तो ये x प्लस वाई या y प्लस एक्स की वैल्यू देखिए नौ दिया हुआ है, तो नौ बटे एक्स इंटू वाई बराबर एक बटे दो, तिरिया गुणा कर देंगे यहाँ पर, तो x इंटू वाई बराबर वैल्यू हो जाएगी नौ दूनी अठारह, ये समीकरण दो बन जाएगा। अब देखिए जोड़ने पर नौ प्राप्त हो और गुणा करने पर यहाँ पर देखिए अठारह आए, तो वो दो संख्याएं सोच लेंगे, तो यहाँ पर छः और तीन संख्याएं छः और तीन प्रॉपर होंगी, छः तीन नौ और यहाँ पर गुणा करेंगे छः त्रिक अठारह। अब देखिए दो संख्याएं मिल गई, छः और तीन है दोनों संख्याएं, उनमें से एक संख्या कौन सी है तो ऑप्शन में देख लीजिए तो छः दिया हुआ है जो कि ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि छः और तीन दोनों होगी तो ऑप्शन में छः दिया हुआ है, एक संख्या छः होगी। इस तरह इसको कंडीशन पहले देख लेंगे सवाल की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, यदि दो संख्याओं का योग 26 तथा उनका अंतर 12 है तो उनके वर्गों का अंतर कितना होगा। यहाँ पर देखिए दो संख्याओं का योग माना संख्या एक्स और वाई है, तो दो संख्याओं का योग 26 है, पहला समीकरण हो गया, और उनका अंतर दिया है, योग भी दिया था अंतर, अंतर दिया है एक्स माइनस वाई बराबर बारह। आप कह रहा है कि उनके वर्गों का अंतर कितना होगा, मतलब x square minus y square निकालना है। इसकी सर्वसमिका होती है, एक ब्रैकेट में प्लस कर देते हैं एक्स प्लस वाई इंटू दूसरे ब्रैकेट में एक्स माइनस वाई, यही वैल्यू पुट कर देंगे, एक्स प्लस वाई की 26 है और एक्स माइनस वाई की 12, तो यहाँ 26 इंटू बारह कर देंगे तो इसका आंसर आ जाएगा। तो देखिए छः दूनी बारह, इकाई में दो आ रहा है जो कि एक ही ऑप्शन में है, तो गुणा करेंगे तो तीन सौ बारह हो जाएगा, यही इसका उत्तर होगा, option number B. Next question देखिएगा, Question number 139 है, एक सौ उनतालीस नंबर क्वेश्चन। यदि दो संख्याओं का गुणनफल इनके योग का तीन गुना है तथा एक संख्या बारह है तो दूसरी संख्या ज्ञात करें। अब एक संख्या बारह है तो दूसरी मान लेते हैं कि यक्स है। देखिए दो संख्याएं हो गई यहाँ पर, देखिए एक संख्या तो बारह है, दूसरी यक्स है, ये आपके पास दो संख्याएं। अब देखिए कह रहा है कि दो संख्याओं का गुणनफल मतलब बारह इंटू यक्स इनके योग का तीन गुना है, तो बराबर करेंगे बारह प्लस एक्स का तीन गुना, इनके योग का तीन गुना बता रहा है। अब कह रहा है कि एक संख्या बारह ये तो है, ये दूसरी संख्या ज्ञात करें, मतलब यक्स की, की वैल्यू फाइंड करना, दूसरी संख्या जो यक्स है। अब यहाँ कैंसिल आउट कर लेते हैं, तीन एक कम तीन, यहाँ से देखिए तीन चौक बारह, क्योंकि दोनों तरफ गुणनफल में लिखा है इसलिए, तो चार का यक्स से गुणा हो जाएगा तो चार यक्स बराबर यहाँ तो बारह प्लस यक्स ही रहेगा, यक्स को पक्षांतर करेंगे तो घटेगा तो तीन यक्स होगा, क्योंकि चार यक्स में जब ये यक्स इधर आएगा तो तीन यक्स वैल्यू बचेगी, घट जाएगा, बराबर यहाँ बारह रहेगा, तीन एक कम तीन, तीन चौक बारह, मतलब वो अभी संख्या यक्स की वैल्यू आ गई चार, तो ये ऑप्शन नंबर इसका सी होगा, मतलब दूसरी संख्या चार होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 140 है। दो सहभागियों यम और यन ने एक कार खरीदी। यम ने बतौर अपने हिस्से कार की लागत के तीन बटे सात का भुगतान किया और यम ने यन की तुलना में इकतीस हज़ार पाँच सौ चालीस रुपये कम दिए, तो कार की लागत कितनी है। यहाँ पर देखिएगा इसको सॉल्व कैसे करेंगे। देखिए यहाँ दो व्यक्ति हैं यम और यन, कह रहा है कि यम ने अपने हिस्से का लगाया तीन बटे सात, देखिए सात टोटल था, तीन लगाया यम ने, तो यहाँ पर लिख लेंगे यम और यन का अनुपात में बना लेंगे। यम लगाता है तीन, अपने हिस्से का तीन, तो टोटल तो सात है, यहाँ देखिए टोटल सात है, तो यन लगाएगा चार, मतलब दोनों की राशि का अनुपात बनेगा यम और यन का तीन अनुपात चार। यहाँ पर याद रखेंगे यम यन का अनुपात आ गया तीन अनुपात चार। अब कह रहा है कि यम ने यन की तुलना में इकतीस हज़ार पाँच सौ चालीस रुपये कम दिए। अब इन दोनों के यदि डिफरेंस देखें तो यहाँ अनुपात में तो एक का अंतर आ रहा है, दोनों का अंतर यहाँ एक का आ रहा है, और यही एक बराबर कह रहा है इकतीस हज़ार पाँच सौ चालीस, तो एक बराबर जब इकतीस हज़ार पाँच सौ चालीस तो कह रहा है कि कार की लागत कितनी है, तो टोटल देखिए यहाँ जोड़े तो सात हो रहा है अनुपात में टोटल लागत, तो सात बराबर निकालना है, तो सात बराबर जब निकालेंगे तो सात इंटू इकतीस हज़ार पाँच सौ चालीस कर देंगे, तो यहाँ पर वैल्यू आ जाएगी कार की टोटल कीमत, क्योंकि एक बराबर यहाँ मिल गया है इकतीस हज़ार पाँच सौ चालीस, तो सात बराबर निकालना है क्योंकि टोटल यहाँ अनुपात में सात हो रहा है। तो जब इसका आपस में गुणा करेंगे तो वैल्यू आएगी दो लाख बीस हज़ार सात सौ अस्सी। आप गुणा करके देख लेंगे, इस तरह से ये वैल्यू फाइंड होगी, ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है। तो कार की टोटल लागत होगी दो लाख बीस हज़ार सात सौ अस्सी रुपये। तो इस तरह से इसके नेक्स्ट क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे और प्लेलिस्ट में वीडियो अपडेट कर दिया जाता है। अभी आगे अभी आपको फिफ्टी फिफ्टी क्वेश्चंस का वीडियो मिलने लगेगा। ये अभी पंद्रह पंद्रह बीस बीस क्वेश्चंस का वीडियो आप सॉल्व करते जाइएगा और केवल आप वीडियो देखते जाइए, सभी सवाल आपसे बनने लगेंगे और आपके एग्जाम में यहीं से क्वेश्चन टोटल पूछे जाएंगे। यदि आप वीडियो सभी सॉल्व करते जाते हैं, वीडियो के जितने क्वेश्चन हैं, तो आपके एग्जाम में सभी क्वेश्चन यहाँ से देखने को मिलेंगे।